अगर आपको मेरी डिशिस अच्छी लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन को क्लिक कीजिए जिससे आपको मेरी इस तरह की नमी नमी डिशिस का अपलोड होने से ही पता चल जाएगा मेरे पास थोड़े से चावल बच गया थे बने हुए सो मैंने कुछ दमा बनाने की सोची वो आपके साथ में शेयर करती हूँ यह बहुत ही यमी बनता है एक पार्टी चावल बचे हुए है मेरे पास इनको ले लिया है मैंने और ग्रीन पीस बॉइल करके थोड़े से मैश कर है चार स्लाइस चार बॉइल पटेटो को मैश कर लिया है उसके साथ हमने ले लिया है यह नमक आमचूर पाउडर जीरा पाउडर लाल मिर्च पाउडर और हरी मिर्च कटी हुई यह सब हमारे पास चीज़े रेडी हो गई है अब हम इसकी तैयारी शुरू करेंगे आदा ल टिकी बनाने के बाद मैंने इसमें चीज का एक पीस डाल दिया है और इसे वापस बन करके और अलग-अलग शेप से मैंने इनको रेडी कर लिया है अब हम इसको फ्राइ करेंगे नहीं डीप नहीं करना है हमने इसे शैलो फ्राइ करना है हां और इनके बिफोर शैलो जो उसके बाद हम जब शेलो फ्राइ करेंगे तो बहुत खाने में स्वाल लगते हैं और इसको दिखने में भी बहुत प्यारे लगते हैं यह मैंने थोड़ा सा तेल लग दिया है पैन में इसे गरम होने के बाद मैंस में अपनी टिकी डाल दूँगी आप दीफ्राइ भी कर स आप इसे कबाब का शेप देच सकते हैं चोटे बड़े जो साइज आपको सही लगता है वैसे बनाएए और खाये और इसे चट्ञी और सौस के साथ सब कीजे और मुझे बताईए मेरे कमेंड बॉक्स में बताईए कि आपको कैसे लगे हैए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्र चैर करूंगी with some fusion with some twist so keep watching yummy dishes cook quick with Kavita मेरे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए notification को click कीजिए keep watching till then bye enjoy जै माता दी जै माता दीजिए